दिनांक 9 जून 2024 को शाम सात बजकर बीस मिनट से राष्ट्रपति भवन दिल्ली में आयोजित एक समारोह में भारत की महामहिम राष्ट्रपति ने श्री नरेंद्र दामोदरदास मोदी एवं उनके मंत्रिमंडल को कैबिनेट मंत्री, मंत्री स्वतंत्र प्रभार एवं राज्य मंत्रियों के रूप में पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। यह समारोह कुछ कारणों से इतिहास में दर्ज हो गया है। पहला कारण यह है कि सरकार में पंजाब प्रांत का प्रतिनिधित्व सुनिश्चित कराने के लिए पंजाब के पराजित उम्मीदवार को भी मंत्री पद की शपथ दिलाई गई। दूसरी वजह है कि जहां एक ओर दक्षिण एशिया के कई देशों के राष्ट्र प्रमुखों को एवं सेशेल्स के राष्ट्र अध्यक्ष को आमंत्रित किया गया, लेकिन पड़ोसी राष्ट्र पाकिस्तान के राष्ट्र प्रमुख को आमंत्रित नहीं किया गया था। यह समारोह इसलिए भी याद रहेगा क्योंकि इस समारोह में ऐसे लोगों को भी आमंत्रित किया था जो सामान्य समाज के लिए अति महत्वपूर्ण अर्थात विप श्रेणी के नहीं हैं, जैसे सफाईकर्मी, ट्रांसजेंडर और सेंट्रल विस्टा परियोजना में काम करने वाले मजदूर, वंदे भारत और मेट्रो ट्रेनों में काम करने वाले रेलवे कर्मचारी शपथ ग्रहण समारोह में आमंत्रण पत्र भेजकर आमंत्रित थे। इसके अतिरिक्त केंद्र सरकार की योजनाओं के लाभार्थी और विकसित भारत के एम्बेसडर भी इस समारोह में नजर आए। ऐसे आमंत्रण से साम्यवादी विचारक देश को भी सीखने की जरूरत है। इस घटना राष्ट्र के समाजवादी एवं एकात्मतावादी चिंतन की झलक है। भारत के मित्र राष्ट्रों बांग्लादेश से प्रधानमंत्री शेख हसीना, श्रीलंका से राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे, सेशेल्स से उपराष्ट्रपति अहमद अफीफ, नेपाल से प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल, भूटान से प्रधानमंत्री शेरिंग टावोगे, मॉरिशस से प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जुगंत, मालदीव से राष्ट्रपति मोहम्मद मोइज्जू की उपस्थिति देखी गई। भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान को आमंत्रित न करना भी एक उल्लेखनीय खबर है। भारत के चर्चित चेहरों में दक्षिण भारत तथा हिंदी फिल्म उद्योग के लोकप्रिय सुपरस्टार रजनीकांत, अक्षय कुमार, उद्योगपति से अंबानी तथा कई महत्वपूर्ण व्यक्तित्व उपस्थित रहे। इनके अलावा शपथ विधि में पूर्व राष्ट्रपति, वर्तमान एवं पूर्व उपराष्ट्रपति, विपक्षी दलों के नेता विशेष रूप से श्री मल्लिकार्जुन खड़गे उपस्थित नजर आए। भारत की महामहिम राष्ट्रपति मुर्मू जी ने श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी को प्रधानमंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई। इसके अतिरिक्त अन्य इकहत्तर सांसदों को कैबिनेट मंत्री, स्वतंत्र प्रभार मंत्री तथा राज्य मंत्रियों के रूप में पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। आपको अवगत कराना चाहेंगे कि सात चरणों में संपन्न भारतीय आम चुनाव के समस्त नवनिर्वाचित संसद सदस्यों को भी आमंत्रित किया गया था।
लोकसभा में पाँच मंत्री अल्पसंख्यक समुदाय से हैं। तैंतालीस पुराने ऐसे मंत्री हैं जिन्हें नए मंत्रिमंडल में भी शामिल किया गया है। समूचे 29 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी द्वारा जीत हासिल करने वाले मध्य प्रदेश से चार मंत्रियों को शामिल किया है। मध्य प्रदेश से जिन पाँच संसद सदस्यों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई उनमें पूर्व मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह जी, श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, डॉ वीरेंद्र खटीक, श्रीमती सावित्री ठाकुर एवं श्री दुर्गा दास उइके के नाम शामिल हैं। राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन की सभी 11 सहयोगी राजनीतिक दलों प्रतिनिधित्व मिला है। श्री नरेंद्र मोदी के कैबिनेट में 30 कैबिनेट मंत्री, 5 स्वतंत्र प्रभार तथा 36 राज्य मंत्रियों की टीम प्रधानमंत्री के नेतृत्व में कार्य करेगी। मोदी सरकार के मंत्रिमंडल में 10 अनुसूचित जनजाति, शून्य पाँच अनुसूचित जाति, 27 पिछड़ी जाति के मंत्रियों को स्थान मिला है। श्री नरेंद्र दामोदरदास मोदी भारत के प्रधानमंत्री तथा कैबिनेट मिनिस्टर्स में शामिल हैं। श्री राजनाथ सिंह, श्री अमित अनिल चंद्र शाह, श्री नितिन जयराम गडकरी, श्री जगत प्रकाश नड्डा, श्री शिवराज सिंह चौहान, श्रीमती निर्मला सीतारमण, doctor Subrahmanyam Jaishankar, Shri Manohar Lal Khattar, Shri H D Kumar Swamy, Shri Piyush Ved Prakash Goyal, Shri Dharmendra Pradhan, Shri Jitan Ram Manjhi, Shri Rajiv Ranjan Singh, Shri Sadanand Sonowal, Dr Virendra Kumar, Shri Kinjarapu Ram Mohan Naidu, Shri Pralhad Joshi, Jual Oraon, Shri Giriraj Singh cabinet minister, Shri Ashwini Vaishnaw, Shri Jyotiraditya Madhavrao Scindia, Shri Bhupendra Yadav cabinet minister, Shri Gajendra Singh Shekhawat cabinet minister, Shrimati Annapurna Devi, Shri Kiren Rijiju, Shri Hardeep Singh Puri, doctor Mansukh Mandaviya, Shri Gangapuram Kishan Reddy, Chirag Ramvilas Paswan, Shri C R Patil. स्वतंत्र प्रभार के मंत्रियों के रूप में जिन मंत्रियों में शपथ ग्रहण की उनके नाम इस प्रकार हैं। श्री राव इंद्रजीत सिंह, डॉ जितेंद्र सिंह स्वतंत्र प्रभार, श्री अर्जुन राम मेघवाल, श्री प्रताप राव गणपत राव जाधव, श्री जयंत चौधरी, श्री जितिन प्रसाद। जिन मंत्रियों ने राज्य मंत्री के रूप में शपथ ली उनके नाम किस प्रकार हैं। श्री श्रीपद नाइक, श्री पंकज चौधरी, श्री कृष्णपाल गुर्जर, श्री रामदास आठवले, श्री रामनाथ ठाकुर जो भारत रत्न स्वर्गीय श्री कर्पूरी ठाकुर के पुत्र हैं, श्री नित्यानंद राय, Shrimati Anupriya Patel, Shri V Somanna, doctor P Chandrashekhar Pemmasani, professor S P Singh Baghel, Sushri Shobha Karandlaje, Shri Kirti Vardhan Singh, Shri B L Verma, Shri Shantanu Thakur, Shri Suresh Gopi, doctor L Murugan, Shri Ajay Tamta, Shri Bandi Sanjay Kumar, Shri Kamlesh Paswan, Shri Bhagirath Chaudhary, Shri Satish Chandra Dubey, Shri Sanjay Seth, Shri Ravneet Singh Bittu Ludhiana seat से पराजित हुए हैं। श्री दुर्गा दास उइके, श्रीमती रक्षा निखिल खड़से, श्री सुकांतो मजूमदार, श्रीमती सावित्री ठाकुर, श्री टोकन साहू, डॉ राजभूषण चौधरी निषाद, श्री भूपति राजू श्रीनिवास वर्मा, श्री हर्ष मल्होत्रा, सुश्री निमुबेन बम्भानिया, श्री मुरलीधर मोहोल, श्री जॉर्ज कुरियन, श्री पवित्र मार्गेरिटा। यह था आज का पॉडकास्ट। आपको कैसा लगा कृपया जरूर बताएं।